सपने में गाजर का सपने में देखना अच्छा और बुरा दोनों अर्थ अगर कोई वेक्ती सपने में गाजर देखे तो अगर इसके रेड कलर पर इसका मतलब लिया जाए तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला आने वाले समय पर फजूल खर्ची करेगा और अगर कोई वेक्ती सपने में हाथ में गाजर देखे तो इसका दूसरा मतलब आने वाल और सफलता पाना और अपनी लाइफ के अंदर सहूलत और आसानियों को पैदा करना होता है इसी तरह अगर कोई विक्ती सपने में देखे कि उसने गाजर खाई है तो एक आम कहावत है कि जिसने खाई गाजने दर्द उसी के पेट में तो अगर कोई विक्ती किसी समय पर गाजर खाता है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाले के पेट में कोई खराबी होगी और इसका दूसरा मतलब अगर इसके हलवे पर लिया जाए तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला आने वाले समय पर अपने बिजनस में, अपने मकसद में आसानी के साथ कामयाब हो जाएगा इसी तरह अगर किसी मुसीबत में फंसा हुआ कोई विक्ती, कैदी या कोई टैंशन का मारा हुआ सपने में गाजर देखे तो इसका मतलब है कि वो मुसीबत से छुटकारा पाएगा, कैद से आजादी हासिल करेगा मैं आशा करता हूँ कि आपका सपना आपके लिए अच्छी व्याख्या बने, अनुमती चाहेंगे, फिर मिलेंगे किसी नए सपने की व्याख्या के साथ